बात गेस्ट फैकल्टी भर्ती को लेकर करना चाहेंगे। बड़ा बवाल इस पर मच गया है। पहले बेरोजगार युवाओं की ओर से ही आवाज उठाई जा रही थी, लेकिन अब तो छात्र संगठन भी सामने आ गए हैं। ये हम बात एसएफआई की कर रहे हैं। एसएफआई की ओर से ये आरोप कांग्रेस सरकार पर लगाए जा रहे हैं कि पूरी तरह से भाजपा की केंद्र सरकार के सामने हिमाचल सरकार ने भी घुटने टेक दिए हैं। इसीलिए तो नई शिक्षा नीति को यहाँ लागू किया जा रहा है। और तो और नई शिक्षा नीति के उस हर पहलू को लागू करने की कोशिश की जा रही है, जिसमें नियमित तौर से ना भर्तियाँ करते हुए पार्ट टाइम अध्यापकों को रखने की कोशिश हो रही है। ये सभी भर्तियाँ इसलिए हो रही हैं अस्थायी तौर पर ताकि बाद में पेंशन ना देनी पड़े और ज़्यादा सैलरी का भुगतान भी ना करना पड़े। लेकिन छात्र संगठन इस तरह के फैसले को स्वीकार नहीं करते हैं। एसएफआई की ओर से जल्दी आंदोलन किया जाएगा अगर हिमाचल सरकार अपने इस फैसले को वापस नहीं लेती है। अभी हाल ही में देखिए जो कैबिनेट बैठक हुई थी उसमें गेस्ट फैकल्टी भर्ती पर निर्णय जरूर ले लिया गया है और छब्बीस सौ के करीब पदों पर यह भर्ती होनी है। क्या पूरा क्राइटेरिया रहेगा, पिछले कल के बुलेटिन में हमने आपको अपडेट दी थी। प्रारंभिक शिक्षा विभाग और उच्च शिक्षा विभाग अपने स्तर पर इसमें अध्यापकों का चयन करने वाले हैं। इसलिए यहाँ एसएफआई कार्यकर्ताओं की ओर से ये कहा जा रहा है कि जब अपने स्तर पर वो चयन करेंगे तो लाजमी सी बात है सिफारिशी लोगों को इसमें रखा जाएगा। तो ये किस तरह की भर्ती हुई और अस्थायी तौर पर क्यों हो रही है और एक साल बाद फिर ये अध्यापक कहाँ जाएँगे, इस पर भी सरकार को जवाब देना चाहिए। जो यंगस्टर्स अभी कमीशन फाइट करने की तैयारी में हैं या जिनके रिजल्ट फंसे हैं उन्हें इसमें प्राथमिकता क्यों नहीं दी जा रही है और बैच वाइज भर्ती का इंतजार कर रहे अभ्यर्थियों को इसमें स्थान क्यों नहीं दिया जा रहा है। इसके बजाय सिफारिशी लोगों को रखा जाए, इन सभी दूसरे युवाओं को मौका मिलना चाहिए था और अस्थायी तौर पर ना भर्ती होते हुए ये नियमित तौर पर होनी चाहिए थी ताकि बाद में पेंशन का लाभ भी मिले और बाकी वित्तीय लाभ भी मिल सके। लेकिन सरकार ऐसी कोई भर्ती करने की कोशिश में नजर नहीं आ रही है। ये एसएफआई कार्यकर्ताओं की ओर से आरोप लगाए गए हैं। और छात्र संगठन ने यह भी कहा है कि कुल अभी शिक्षा विभाग में ग्यारह हजार के करीब पद खाली चल रहे हैं, लेकिन सभी पदों को अस्थायी तौर पर भरने की कोशिश सरकार कर रही है। जब सरकार से इस बारे में हम सवाल करते हैं तो शिक्षा मंत्री रोहित ठाकुर का साफ तौर से ये कहना रहता है कि बहुत सारे पद खाली हैं और दुर्गम क्षेत्रों में जल्दी अगर इन पदों को ना भरा गया तो फिर छात्रों की पढ़ाई और ज्यादा प्रभावित होगी। इसलिए पहले अस्थायी तौर पर भर्ती हो रही है, बाद में इन भर्तियों को रिप्लेस कर दिया जाएगा नियमित तौर वाली भर्तियों से। हालाँकि रेगुलर भर्तियों को लेकर कोई मॉडल अभी हमें नजर नहीं आ रहा है वर्तमान सरकार का जो तैयार किया गया हो। ऑल इंडिया टीचर फेडरेशन की ओर से देखिए एक बड़ी मांग उठाई गई है। इनका ये कहना है कि यूजीसी के आधार पर स्कूल ग्रांट कमीशन का गठन भी होना चाहिए। दो से तीन बड़े पहलू इन्होंने दिए हैं कि आखिरकार क्यों स्कूल ग्रांट कमीशन का गठन होना चाहिए। पहली बात इन्होंने ये कही कि पूरे देश में एक जैसा पाठ्यक्रम लागू हो पाएगा, जिससे छात्रों में भी प्रतिस्पर्धा बढ़ेगी, क्योंकि उनकी योग्यता और अनुभव एक जैसा होगा। जितने भी बड़े स्तर पर एंट्रेंस टेस्ट करवाए जाते हैं उसमें छात्रों की जब योग्यता एक सी होगी, अनुभव एक सा होगा, तो वो एक दूसरे को कांटे की टक्कर दे पाएंगे। और दूसरा रीजन इन्होंने ये दिया है कि पूरे देश भर में जब स्कूल ग्रांट कमीशन का गठन कर दिया जाएगा और एक समान पाठ्यक्रम होगा तो ऐसे में शिक्षकों की शर्तें, सेवाएँ और जो पाठ्यक्रम या प्रशिक्षण होगा या बाकी भी जो इनके भत्ते रहते हैं वो एक समान होंगे, जिस वजह से बाकी राज्यों में भी नौकरी करने के लिए अध्यापक जा सकते हैं। अभी जब इस कमीशन का गठन नहीं हुआ है तो हर राज्य में अपनी अपने अध्यापकों की शर्तें हैं, सेवाएँ लेने का तरीका अलग है, पाठ्यक्रम अलग है, लेकिन एक लेवल फिर बन पाएगा और समान पाठ्यक्रम हो पाएगा, एक समान वेतन भी शिक्षकों का हो पाएगा। इससे बहुत सारे फायदे होंगे, जैसे कि अभी विश्वविद्यालयों में देखने के लिए मिलते हैं यूजीसी के आधार पर। इसीलिए स्कूल ग्रांट कमीशन का गठन को लेकर यहाँ ऑल इंडिया टीचर फेडरेशन ने मांग उठाई है। लेकिन कितनी जल्दी इस मांग पर सहमति बनती है देखना होगा, क्योंकि पहलू जो इनकी ओर से दिए गए हैं फिर हमें काफी अच्छे देखने के लिए मिल रहे हैं। NTT भर्ती पर भी जानकारी लेकर आए हैं, क्योंकि 4000 के करीब पदों पर भर्ती जरूर होनी थी और ये शिक्षा मंत्री की ओर से कहा भी जा रहा है कि जल्दी ही एक मॉडल तैयार कर लिया जाएगा, एक प्रारूप तैयार होगा इस भर्ती के लिए, लेकिन कब होगा इस पर स्थिति स्पष्ट नहीं हो पाई है। उससे पहले महिलाएं जरूर सामने आ गई हैं जिनका ये कहना है कि एक साल का अतिरिक्त ब्रिज कोर्स करने के लिए भी अब ये तैयार हैं, क्योंकि एनसीटीई की गाइडलाइंस में दो साल का डिप्लोमा होना अनिवार्य है और हिमाचल प्रदेश में अधिकतर ऐसी महिलाएं हैं जिनके पास महज एक साल का ही डिप्लोमा है, इसलिए एक साल का अतिरिक्त ब्रिज कोर्स इनसे करवा लिया जाए वो इनके लिए उचित है। लेकिन जेबीटीज को या आंगनबाड़ी वर्कर्स को NTT भर्ती में मौका ना दिया जाए। ये महिलाएं इसलिए डर गई हैं क्योंकि पहले अधिकारियों की ओर से कुछ ऐसे ही सुझाव दिए गए थे और इन्हीं सुझावों को लेकर बैठक भी हुई थी, जिसके बाद तय हुआ था कि NTT भर्ती कुछ इसी आधार पर होगी जहां जिम्मा जेबीटीज को दे दिया जाएगा। लेकिन अब महिलाओं ने पहले ही इसका विरोध करना शुरू कर दिया है। इनका कहना है अब की बार जब नए सिरे से बैठक होगी NTT भर्ती के लिए तो उसमें महिलाओं के सजेशन भी लिए जाएं। जल्दी ही मुख्यमंत्री सुक्खू से ये मुलाकात करने वाली हैं और ये मांग रखेंगी कि इन्हीं महिलाओं को मौका मिलना चाहिए जिन्होंने डिप्लोमा हासिल किया है NTT में। और सबसे बड़ी बात यह है, कुछ महिलाएं अब ऐसी भी सामने आई हैं जिनका ये कहना है कि वो निःशुल्क सेवाएं NTT की दे रही थी, यानी कि प्री प्राइमरी कक्षाओं को निःशुल्क तौर पर पढ़ा रही थी। कुछ एक जिलों में ये एसएमसी के तौर पर तैनात की गई हैं। अब ये वक्त आ गया है कि प्रायोरिटी इन्हें दी जाए। तो अब इस तरह की महिलाएं भी सामने आई हैं। दो एंगल अभी हमें देखने के लिए मिल रहे हैं। एक तो वो जो पिछले पंद्रह से बीस वर्षों से इसी इंतजार में हैं कि जब भर्ती होगी तो फिर उन्हें मौका मिलेगा अपनी सेवाएं देने का, और दूसरी महिला ये है जो अपने आप को एसएमसी बता रही हैं और प्री प्राइमरी कक्षाओं को पढ़ा भी रही थी और निःशुल्क सेवाएं इनकी ओर से दी गई हैं इसी दिन के लिए कि ताकि भर्ती हो तो प्रायोरिटी पर इन्हें रखा जाए। अब ये जल्दी ही मुलाकात करने के लिए मुख्यमंत्री से और शिक्षा मंत्री रोहित ठाकुर से भी पहुंचने वाली है। सचिवालय में किस तरह का रिस्पॉन्स इन्हें दिया जाता है देखना होगा। ग्राम रोजगार सेवक भी अब रिवॉल्विंग फंड के इंतजार में है। हालांकि मांग इन्होंने पहले यही उठाई थी कि ग्रामीण विकास विभाग में इन्हें मर्ज किया जाए, लेकिन उसके बाद खुद ही मंत्री अनिरुद्ध सिंह ने ये स्टेटमेंट मीडिया के सामने दे दी कि रिवॉल्विंग फंड पंद्रह करोड़ का इनके लिए जारी किया जाएगा ताकि आने वाले समय में केंद्र की ओर से ग्रांट समय पर इनकी सैलरी के लिए नहीं दी जाती है तो ये जो रिवॉल्विंग फंड इनके लिए इस्तेमाल किया जा सके। अब ग्राम रोजगार सेवकों का ये कहना है कि आखिरकार कब तक ये रिवॉल्विंग फंड इनके लिए जारी होगा।
क्योंकि वर्ष में कभी भी इन्हें इस तरह की समस्या आ जाती है जब तीन तीन महीने भी इन्हें बिना सैलरी के गुजारा करना पड़ता है। तो ये रिवॉल्विंग फंड जल्दी जारी किया जाए। और दूसरी मांग इनकी वही है कि ग्रामीण विकास विभाग में इन्हें मर्ज किया जाए ताकि बाकी कर्मचारियों की तर्ज पर इन्हें भी सभी सुविधाएं मिल सके। ये अभी एनपीएस के दायरे में ना ओपीएस के दायरे में आते हैं, तो एक तरह से इन्हें भी ओपीएस का लाभ मिल सके। हालांकि अभी तो ये दोनों ही स्कीम्स में नहीं आते हैं, ना एनपीएस में ना ओपीएस में, ना इन्हें मेडिकल लाभ दिए जाते हैं, ना ग्रेचुटी का लाभ मिलता है। और तो और जो इनके करुणामूलक आश्रित आश्रित हैं वो भी नौकरी के लिए पात्र नहीं माने जाते हैं। एक हज़ार के करीब इनकी संख्या है। मनरेगा के तहत ये अपनी सेवाएं दे रहे हैं और मानना इनका ये है कि रिवॉल्विंग फंड अगर जारी हो जाएगा तो सैलरी वाली दिक्कत इनकी दूर हो जाएगी। और दूसरी बात ये कि अगर ग्रामीण विकास विभाग में ही इन्हें मर्ज कर दिया जाता है तो सभी तरह के लाभ इन्हें मिल पाएंगे जो कि सरकारी कर्मचारियों को मिल रहे हैं। इस पर इन्हें बैठक के लिए भी बुलाया गया था, लेकिन उस वक्त कोई खास रिस्पॉन्स मिला नहीं। रिवॉल्विंग फंड को लेकर स्टेटमेंट जरूर सामने आई थी, अभी उस पर भी कोई हलचल हमें होती हुई नजर नहीं आ रही है। इसलिए ग्राम रोजगार सेवकों ने ये मांग उठाई है कि जो अभी बजट सेशन आएगा उसमें मुख्यमंत्री सुक्खू ये पंद्रह करोड़ का रिवॉल्विंग फंड इनके लिए जारी कर दे। ये एक तरह से अनाउंसमेंट इनके लिए यहाँ पर हो जानी चाहिए। अगली बात जिला परिषद Cadre से जुड़ी करना चाहेंगे, क्योंकि मर्जर की मांग ही इन्होंने भी सबसे पहले उठाई थी। पंचायती राज विभाग में इन्हें मर्ज किया जाए, ये इन्होंने डिमांड जरूर रखी थी। इस पर कोई हलचल नहीं है, लेकिन एक अच्छी खबर इनके लिए ये है कि छठा वेतन आयोग जल्दी ही इनके लिए भी लागू हो जाएगा। बाकी सरकारी कर्मचारियों को सिक्स पे कमीशन का लाभ मिल रहा है, इन्हें भी दिया जाएगा। हालांकि ये अपडेट तो पिछले हफ्ते भी निकलकर सामने आ गई थी जब इनके साथ बैठक हुई थी, मंत्री की भी और मुख्यमंत्री के साथ भी जब इनकी बैठक हुई थी। हालांकि अब उसके बाद इंतजार इनमें यह है कि आखिरकार अनाउंसमेंट कब तक होगी। अभी दो सुनहरे दिन आ रहे हैं, अगर 25 जनवरी और 26 जनवरी की बात करें, दोनों ही दिन काफी महत्वपूर्ण सरकारी कर्मचारियों के लिए रहते हैं, क्योंकि कोई ना कोई अनाउंसमेंट जरूर कर्मचारी वर्ग के लिए मुख्यमंत्री की ओर से की जाती है। तो ऐसे में इन दोनों दिनों में से कोई एक दिन में अगर अनाउंसमेंट मुख्यमंत्री करते हैं तो इनके लिए वो काफी खुशी का अवसर होगा। ये मांग अब यहाँ जिला परिषद Cadre ने रखी है। चार हजार से अधिक क्योंकि इन कर्मचारियों की भी संख्या है। अब मर्जर की मांग इनकी पूरी नहीं हुई है, लेकिन छठा वेतन आयोग इन्हें जरूर मिल जाएगा, उसका लाभ देना शुरू कर दिया जाएगा। स्थिति हालांकि अभी तक फिर स्पष्ट नहीं हो पाई है कि करंट डेट से इसका लाभ मिलेगा या बैक डेट से मिलेगा, एरियर दिया जाएगा या नहीं दिया जाएगा। बाकी कर्मचारियों को यह आश्वासन दिया गया है और वो इस बात को लेकर आश्वस्त भी हैं कि उन्हें एरियर मिलने वाला है सिक्स पे कमीशन का, लेकिन इन कर्मचारियों के संदर्भ में कोई क्लैरिफिकेशन इसमें नहीं दी गई है। और दूसरी बड़ी बात यह है कि इंतजार अब इन्हें इस बात को लेकर भी है कि कब मुख्यमंत्री अनाउंसमेंट करेंगे। बैठक क्योंकि इनकी हो चुकी है सिक्स्थ पे कमीशन पर, लेकिन मर्जर पर अभी तक कोई फैसला नहीं आया है और कोई हलचल भी हमें नजर नहीं आ रही है। जब सवाल मीडिया द्वारा किया भी जाता है तो एक ही बात अभी मुख्यमंत्री की ओर से और अन्य मंत्रियों की ओर से कही जा रही है कि बजट की कमी है, कुछ समय बाद वित्तीय परिस्थितियों को सुधारने की कोशिश की जाएगी, यानी कि सुधार एक तरह से वित्तीय परिस्थितियों में देखने के लिए मिलने वाला है। उसके बाद जितने भी ऐसे पेंडिंग निर्णय रह गए हैं उन्हें ज़रूर पूरा किया जाएगा, उन फैसलों को ज़रूर किया जाएगा और सभी भत्ते और जो वित्तीय लाभ हैं वो भी कर्मचारियों के दिए जाएंगे।
आउटसोर्स कर्मचारी एक बारी फिर काफी उग्र रूप में नजर आए हैं, क्योंकि ये मांग इन्होंने उठाई है कि जल शक्ति विभाग में लगभग 1571 कर्मचारियों की सेवाओं को वापस ले लिया गया था। हालाँकि ये जो निर्णय हुआ था 31 दिसंबर 2022 को इनकी सेवाएँ बंद हो गई थी, तो लगभग एक साल से भी अधिक का समय हो गया है, लेकिन सरकार कोई भी विचार इन्हें वापस रखने पर नहीं कर रही है। तो अभी जल शक्ति विभाग में जो 4500 के करीब भर्तियां होनी है उसमें आउटसोर्स कर्मियों को एडजस्ट किया जाए, ये मांग इन्होंने उठाई है कि आउटसोर्स कर्मियों को अगर इसमें एडजस्ट कर दिया जाता है तो दोबारा से इन्हें रोजगार भी मिल पाएगा और अपने काम से भी ये पहले से ही परिचित हैं। हालाँकि अब मौका सरकार देती है या नहीं देखना होगा, क्योंकि आउटसोर्स कर्मचारियों के संदर्भ में एक ही बात बार बार मुख्यमंत्री कहते हैं कि वो नहीं चाहते कोई इस तरह की भर्ती हो जहाँ दिन रात उनसे सेवाएँ ली जाए, बाद में ओपीएस का लाभ भी ना मिले और सैलरी भी उन्हें कम दी जाए। इसीलिए आने वाले समय में आउटसोर्स भर्तियाँ कम से कम की जाएँगी, ये बात कांग्रेस की सरकार कहती है। और एक हमें इसका बड़ा एग्जाम्पल तब भी देखने के लिए मिला जब जल शक्ति विभाग से आउटसोर्स कर्मचारी निकाले गए, यानी कि पुनः इनकी नौकरियाँ बहाल नहीं हुई क्योंकि खत्म इनका एग्रीमेंट हो गया था। और दूसरा एग्जाम्पल तब देखने के लिए मिला जब कोविड नाइन्टीन स्टाफ को भी यहाँ एक्सटेंशन नहीं दिया गया, एग्रीमेंट उनका भी खत्म हो चुका है। ऐसे में पुनः नौकरियाँ दी जाएँगी इस पर कुछ कहा नहीं जा सकता, लेकिन ये आश्वासन जरूर मुख्यमंत्री की ओर से इन्हें हर बार दिया जाता है कि अलग से इनके लिए पोस्ट निकाली जाएँगी जहाँ एडजस्ट किया जाएगा उन आउटसोर्स कर्मचारियों को जिनके एग्रीमेंट खत्म हो गए हैं। लेकिन कब तक होगा इस पर भी स्थिति अभी तक साफ नहीं हुई है। अब उम्मीद लगाकर बैठे हैं वो कर्मचारी जो कि जल शक्ति विभाग से बाहर हो गए थे कि अब पैंतालीस सौ के करीब पर के करीब पदों पर फिर से भर्तियां होनी है, तो जरूर इन्हें भी एडजस्ट कर ही लिया जाएगा। देखिए, ओल्ड पेंशन पर भी फैसले की घड़ी बहुत जल्दी नजदीक आने वाली है और ये बिजली बोर्ड कर्मचारियों से संबंधित हम बात कर रहे हैं। 18 जनवरी को क्योंकि बुलाया गया है इन्हें बैठक के लिए, ऐसे में ओपीएस से संबंधित मांग तो ये मुख्यमंत्री के समक्ष रखेंगे ही, लेकिन साथ ही ये स्थायी प्रबंध निदेशक की तैनाती की मांग भी उठा रहे हैं। इनका कहना है मौजूदा समय में जो अधिकारी हैं उनकी सेवाओं से ये खुश नहीं हैं, इसलिए अस्थायी तौर पर वहां नियुक्ति होनी चाहिए ताकि बिजली बोर्ड को लेकर कुछ बड़े फैसले हो सके, कर्मचारियों के हित में भी फैसले लिए जा सके। अभी इस बात से काफी परेशान चल रहे हैं और 10 महीने लगभग इन्हें संघर्ष करते हुए हो चुके हैं। ओपीएस इनके लिए बहाल नहीं हो पाई है, एनपीएस शेयर इनका कट रहा है। इकतीस मार्च तक अगर कोई भी ओपीएस से संबंधित फैसला इनके लिए नहीं लिया गया तो ये इनका एनपीएस शेयर जो कट रहा है या तो जमा हो जाएगा या फिर और बड़ी समस्याएँ इनके समक्ष खड़ी हो सकती हैं। इसलिए इससे पहले पहले ओपीएस इनके लिए बहाल हो जानी चाहिए, ये कर्मचारियों की ओर से सजेशन दिया जा रहा है। और जो ये स्थायी नियुक्ति वहां पर मांग रहे हैं एमडी की, इस पर क्या डिसीजन लिया जाता है ये देखना काफ़ी ज़्यादा रोचक रहने वाला है, क्योंकि एक महीने से ज़्यादा का समय हो गया है जब इन्होंने प्रदर्शन करना शुरू कर दिया था या फिर स्थायी प्रबंध निदेशक की तैनाती हो इस पर आवाज़ उठानी शुरू कर दी थी, लेकिन अभी तक कोई हलचल हमें वहां पर स्थायी नियुक्ति को लेकर देखने में नहीं आई है। ऐसे में क्या राज्य स्तरीय आंदोलन करने के बाद भी सरकार इनके पक्ष में कोई फैसला नहीं लेगी, ये इस वक्त का सबसे बड़ा सवाल है। कर्मचारियों के DA और एरियर को लेकर भी अगर जानकारी दे तो अराजपत्रित कर्मचारी सेवाएँ महासंघ ने अब आवाज उठा दी है।
इनका कहना है सब्र का बांध अब कर्मचारियों का टूटता हुआ नजर आ रहा है। जो पेंडिंग भत्ते हैं आखिरकार वर्तमान सरकार उन्हें क्यों नहीं दे रही है। इससे पहले जब पूर्व जयराम सरकार थी तो पूर्व सरकार ने भी ऐसा कोई काम नहीं किया जिससे बड़ा पैकेज कोई केंद्र सरकार से हिमाचल को मिला हो, और वर्तमान सरकार भी इस मूड में नजर नहीं आ रही है कि जल्दी DA और एरियर का भुगतान हो सके। तो आखिरकार कब तक इंतजार कर्मचारियों को करना होगा, सवाल इन्होंने किया है। और अगर और ज्यादा इंतजार इनसे करवाया जाता है तो आंदोलन का रुख भी फिर ये अपना सकते हैं अपना DA और एरियर लेने के लिए। कर्मचारियों को बड़ा नुकसान हो रहा है, उनके वित्तीय भत्ते हैं, उन्होंने अपनी सेवाएं दी हैं, उन्हें जरूर मिलने चाहिए। हालांकि अभी देखिए सात साल से तो ये इंतजार कर ही रहे हैं, इसके बाद और कितना इंतजार कर्मचारी करते हैं या सरकार इन्हें और कितना इंतजार करवाती है, ये बड़ा सवाल है। क्योंकि इस वक्त सबसे बड़ी बात ये है कि वित्तीय संकट हिमाचल प्रदेश पर गहरा मंडराया हुआ है। बार बार सीएम सुक्खू यही कहते हैं और थोड़ा इंतजार करने के लिए कर्मचारियों को नसीहत भी देते हैं, लेकिन कर्मचारी कितना रुकते हैं ये देखना जरूरी है। देखिए, क्योंकि अब भारत जोड़ो न्याय यात्रा राहुल गांधी ने शुरू कर दी है, इस पर नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर की ओर से आज एक बड़ी बयानबाजी की गई है, जिसमें उनका कहना है कि भारत को दोबारा जोड़ने की कोई आवश्यकता नहीं है, भारत एकजुट है और मजबूत है, और जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जैसे शख्स का नेतृत्व मिला हो तो भारत मजबूत ही होगा, इसके लिए कोई भी ऐसी यात्रा करने की आवश्यकता नहीं है। बड़ा तंज हम कहना चाहेंगे आज जो कि नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर ने कसा है कांग्रेस की इस यात्रा पर, क्योंकि ये शुरू हो गई है आज से, इम्फाल से ये शुरू की गई है और जो कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे हैं उन्होंने हरी झंडी दिखाकर यात्रा को रवाना किया। मुख्यमंत्री सुक्खू भी इस यात्रा का हिस्सा बने हैं। हालांकि यात्रा जो है वो छियासठ दिन तक लगातार जारी रहने वाली है। इस बीच कितना ज़्यादा समर्थन और कांग्रेस को मिलता है ये देखना काफ़ी ज़्यादा रोचक रहेगा। इससे पहले क्योंकि जब भारत जोड़ो यात्रा शुरू की गई थी तो काफ़ी लोग राहुल गांधी के साथ जुड़ते हुए नजर आए थे। अब भारत जोड़ो न्याय यात्रा शुरू हुई है, इम्फाल से इसकी शुरुआत हो चुकी है। कितना समर्थन इस बार भी लोगों का मिलता है, ये तस्वीरें बिल्कुल सामने आने वाली है। तो फिलहाल के लिए यही अपडेट।